नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार, Umang Study में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं railway Privatisation के ऊपर। सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है फ्रेंड कि टेक्स्ट बुक SuperCoaching की तरफ से लाया गया है आज़ादी सेल 12 से लेकर के 15 अगस्त 2023 तक के लिए। इसमें आप सभी स्टूडेंट्स को SSC, CGL and all other examinations में 80% प्लस 35% और प्लस आपको 50% का एक्स्ट्रा वैलिडिटी, यानी कि दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का जो, अ, कंटेंट है ये मिल रहा है मात्र आप लोगों को चार सौ इकतालीस रुपये में। हाँ, वैलिडिटी की बात करते हैं तो सिक्स प्लस थ्री यानी कि टोटल आपको 9 मंथ का वैलिडिटी मिलेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके हमारा कूपन कोड है UMANG35, इसको अप्लाई करके आप आसानी से इसका लाभ उठा सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के लिए फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं पीआईबी का ऑफिशियल वेबसाइट पे, P I B dot gov dot in. यहाँ पे देख सकते हैं, आ, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा ये पीआईबी जारी किया गया है। इसका हम लोग डेट भी देख लेते हैं। तो डेट है आप लोग का 26 जुलाई 2023, आ, three forty, P M by P I B Delhi. ठीक है, यहाँ पे देखिए स्पष्ट और क्लियर रूप से लिखा गया है, there is no proposal to privatise the Indian railways. ये स्टेटमेंट कब दिया गया है, कहाँ दिया गया है, इसकी भी जानकारी यहाँ पे देखिए आप लोगों को मिल जाएगा। इसमें और भी कुछ जानकारी है वो भी हम लोग देखेंगे, लेकिन अभी जो फर्स्ट फोकस है वो पूरी तरह से प्राइवेटाइजेशन के ऊपर है, क्योंकि अक्सर बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स के लगातार हमारे पास सवाल आते रहते हैं कि क्या सर आप पिछले पाँच वर्षों से जो रेलवे में नई भर्ती नहीं आई है, क्योंकि जो एल पी टेक्नीशियन की आखिरी भर्ती आई थी दो हज़ार अठारह में आई थी, उसके बाद जो, अ, अठारह में Group D की भर्ती आई थी, वहीं दो हज़ार उन्नीस में हम लोग का एन टी पी सी और Group D की भर्ती आई थी। उन्नीस के बाद से यानी कि बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, ना ही आर पी एफ का, ना ही जे ई का, ना ही एल पी टेक्नीशियन का, ना ही Group D का, ना ही एन टी पी सी का, किसी प्रकार की कोई भर्ती देखने को नहीं मिल रही है। तो ऐसा तो नहीं है कि रेलवे पूरी तरह से प्राइवेटाइज हो गई है, इस कारण से वैकेंसी नहीं निकाली जा रही है और भविष्य में हो सकता है कोई वैकेंसी ही नहीं निकाला जाएगा, इसलिए जो ऐसा कि, आ, कहीं प्राइवेटाइज तो रेलवे पूरी तरह से नहीं हो गई है। तो ऐसे कई तरह के सवाल हमारे पास स्टूडेंट्स के आते रहते हैं, इसलिए railway Privatisation के बारे में जो भी खबर आती है उसका अपडेट हमारे द्वारा आपको देना हमारी जिम्मेदारी बन जाती है। यहाँ पे देखिए, अ, स्पष्ट रूप से क्लियर लिखा गया है, there is no proposal to privatise the Indian railways. This information was given by the ministry of railways, communication and electronics and information technology Shri Ashwini Vaishnaw in a written reply. यहाँ पे फोकस करिएगा, written reply to a question in Lok Sabha today. तो ये जो, अ, उस डेट की हम लोग बात कर रहे थे, कौन से डेट की बात कर रहे थे हम लोग, तो डेट था छब्बीस जुलाई का। तो छब्बीस जुलाई को जो ऐसे कि रिटर्न रिप्लाई दिया गया है लोकसभा में माननीय रेलवे मंत्री जी के द्वारा कि किसी भी प्रकार का कोई प्रपोजल नहीं है इंडियन रेलवे को प्राइवेटाइज करने का।
अच्छा, नेक्स्ट जो स्टूडेंट्स का मोस्ट सवाल आता है हमारे पास, वो आता है कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ को लेकर के, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए उसके बारे में भी जानकारी दी गई है आप सभी स्टूडेंट्स को। The details of the number of candidates empanelled by railway recruitment boards RRBs for various group C post, ठीक है, इंक्लूडिंग लेवल वन, क्योंकि आपको पता होगा लेवल वन का भी कैटेगरी चेंज करके Group D से हटा करके उसे ग्रुप सी में कर दिया गया ड्यूरिंग बीस इक्कीस से बाईस तेईस, और करंट ईयर का कब तक का है तो तीस जून दो हज़ार तेईस तक का है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये आप लोग का परमानेंट रेगुलर एम्प्लॉयज़ की बात की जा रही है। बीस इक्कीस में पाँच हज़ार चार सौ पचास, इक्कीस बाईस में चार हज़ार छः सौ बारह, बाईस तेईस में पचासी हज़ार आठ सौ अठासी, तेईस चौबीस में पचास हज़ार आठ सौ पचपन, ठीक है। यहाँ पे कुछ में स्टार मार्क भी लगा हुआ है, स्टार मार्क का नीचे यहाँ पे दिया हुआ है कि ये जो है ये आप लोगों का प्रोविजनल है, ठीक है। उसके बाद देखिए आप लोगों का नेक्स्ट है the detail of number of contractual workers engaged by the railways during बीस इक्कीस टू बाईस तेईस, ठीक है। बीस इक्कीस में चार हज़ार उनासी, इक्कीस बाईस में आठ हज़ार आठ सौ तेईस, बाईस तेईस में आप लोगों का है पाँच हज़ार तेरह। तो यहाँ पे ये आप लोगों का प्रोविजनल है। ओके, तो यहाँ पे जो माननीय रेलवे मंत्री जी के द्वारा ये जो स्टेटमेंट दिया गया है railway Privatisation को लेकर के, क्योंकि आपको पता होगा कि रेलवे नई भर्ती के संबंध में भी कई बार सवाल किए जा चुके हैं लोकसभा में, राज्यसभा में, माननीय रेलवे मंत्री जी के जी से हर बार रेलवे मंत्री जी के द्वारा यही जवाब दिया जाता है कि रेलवे में नई भर्तियों का होना एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, यानी कि ये सतत प्रक्रिया है। और हम लोगों को उम्मीद थी कि जो रेलवे में बहुत ही ज़्यादा दुखदपूर्ण दुर्घटना हुई थी, दुर्घटना के बाद रेलवे मंत्री जी के जवाब में कोई बदलाव आएगा, लेकिन आपने देखा होगा कि दुर्घटना के बाद भी रेलवे मंत्री जी के जवाब में किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं आया। तो आपको क्या लगता है कि ये जो रिटर्न रिप्लाई दिया गया है लोकसभा में माननीय रेलवे मंत्री जी के द्वारा कि किसी प्रकार का कोई प्रपोजल नहीं है रेलवे को प्राइवेटाइज करने का, आपको क्या लगता है कि सच में रेलवे का प्राइवेटाइजेशन नहीं हो, नहीं होगा, या फिर आपको लगता है कि नहीं धीमी गति से रेलवे के जो प्राइवेटाइजेशन है वो चल रहा है? इसके ऊपर आप अपना राय कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारा वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।